Algo trading को लेके अक्सर मुझसे लोग काफ़ी सारे सवाल पूछते रहते हैं। They keep on asking me कि क्या हमें algo Trading करनी चाहिए, क्या ज़रूरी है, बिना algo Trading के क्या कोई सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा, इसके सीखने के लिए हमें कितना समय लगेगा, क्या जो non engineering non coding background का है वो भी एल्गो में जा सकता है, इसके डिसएडवांटेज क्या है, एडवांटेज क्या है, कितना खर्चा लग सकता है। अगर ये सारी चीज़ें आपको जाननी है तो इस वीडियो को अंत तक देखेगा, because अपन सारी चीज़ें with respect to algo trading थोड़ी सी डेप्थ में based on my real time experience समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले तो हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि यार एडवांटेज क्या होता है, why do people definitely want to go for algo trading. एक सिंपल सी बात है, स्पीड ऑफ एग्जीक्यूशन यहाँ पे बढ़ जाता है। देखिए algo Trading कुछ नहीं होता है, आपका जो स्ट्रैटेजी है, आपकी जो टेक्निक है, आपका जो सिस्टम है, उसको आप मैनुअल यूज़ नहीं करते, उसके पीछे रोबोट छोड़ देते हो कि भाई मेरे को इमोशन नहीं चाहिए, मेरे को कुछ नहीं चाहिए, तुम डायरेक्ट इस चीज़ को चलाओ। तो that is basically आपने एक एल्गो सेट कर लिया है। तो एक सिंपल उदाहरण के तौर पे अगर मैं बताऊं, अगर आपको 30 ऑर्डर्स प्लेस करने हैं मात्र 15 सेकंड्स के अंदर, 30 ऑर्डर मात्र 15 सेकंड्स के अंदर, तो मैनुअली करते करते आपको दादा नानी काका काकी याद आ जाएगी। लेकिन अगर आप एल्गो को उस हिसाब से गाइड कर दोगे तो विद इन 15 सेकंड वो 30 के आपके लिए 100 ऑर्डर्स पंचअप कर देगा। इसलिए आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा जब स्पेसिफिकली आप ऑप्शंस पे ट्रेड करते हो तो बहुत बार क्या होता है कि पहले वो कोई प्राइस नहीं दिखता, जैसे ही आप प्राइस डालते हो अचानक से वहां पर बहुत सारे प्राइस आ जाते हैं। ये कोई इंसान नहीं कर रहा, ये भगवान भी नहीं कर रहे, ये कौन कर रहा है, ये एल्गो सिस्टम्स कर रहे हैं। तो इस पे काफ़ी लोगों का दूसरा सवाल आता है कि यार अभिषेक भाई हमको ये सब नहीं आता, टेक्निकल वेक्निकल नहीं आता, तो हम प्री बिल्ट सिस्टम ले लें क्या? फॉर एग्जांपल ज़ेरोधा कुछ प्रोवाइड करता है, और भी बाकी सारे काफ़ी सारे आजकल फर्म्स आ गए हैं जो आपको बोलते हैं कि प्री बिल्ड सिस्टम है हमारे पास, एल्गो सिस्टम है पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख रुपए का, तो क्या हमें लेना चाहिए? तो उसके लिए मैं आपको एक तर्क बता देता हूँ, again based on my experience. ये जितने भी प्लेटफॉर्म्स रहते हैं ना, इन पे दो तीन इश्यूज रहते हैं। पहला होता है ट्रैफिक इश्यूज। फॉर एग्जांपल अगर बहुत ज़्यादा उधर ट्रैफिक आता है तो आपको एनीवेज डेटा पे लैग मिलेगा। तो बेसिकली जो आपके ब्रोकर के पास 10 सेकंड में डेटा आ रहा है वो इन सिस्टम्स के पास हो सकता है 15-16 सेकंड में। चलिए अगर ट्रैफिक का भी इशू नहीं होता है तो इनका थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चरल इश्यूज होता है। इसको समझिए, इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब घर बार की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, बात कर रहा हूँ लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, आज आप, आपका नाम मान लेते हैं मनोज है, तो मनोज बोलता है कि मैं ये एक्स वाई जेड वेबसाइट को पैसा दूंगा और इसके एल्गो सिस्टम पे वर्क करूंगा। तो यूजुअली इनके पास कुछ प्री बिल्ट स्कैनर्स और स्क्रीनर्स होते हैं जो बहुत लिमिटेड होते हैं। 50 कॉम्बिनेशन होंगे, फॉर एग्जांपल मूविंग एवरेज का ब्रेकआउट हो गया, वॉल्यूम ब्रेकआउट हो गया, ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट हो गया, दैट्स इट। तो हो सकता है ये इतने जेनरिक हो जाते हैं कभी कभार कि ये after a certain point of time आपको ज़्यादा काम के नहीं लगेंगे। वहीं पर अगर आप खुद का प्री बिल्ड एक एल्गो सिस्टम बनाते हैं तो आप छोटी छोटी चीज़ें के भी बहुत ज़्यादा परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन करके उसकी बैक टेस्ट करके यहाँ पे सिस्टम बना सकते हैं।
लेकिन आप लोगों का ये सवाल होगा कि मुझे तो यार कोडिंग आती नहीं है, मैं तो ढंग से कोडिंग नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मुझे एक फुल टाइम करियर बनाना है एज एन एल्गो ट्रेडर। तो देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, it's not necessary to become a good algo trader. ध्यान से सुनिएगा, इट्स नॉट नेसेसरी, ज़रूरी नहीं है कि एक अच्छे एल्गो ट्रेडर बनने के लिए आपको बहुत ही अच्छा कोडर होना आवश्यक होगा। अगर ऐसा होता तो दुनिया के जितने बेस्ट टॉपर्स, I I T एंस, I I am, जितने भी ये सारे लोग हैं, बिट्स पिलानी वाले सारे टॉपर्स बेस्ट बंदे होते in the field of trading. At the end ये आपके इधर रहता है और इधर रहता है। आपको क्या समझना है कि अगर आपको नहीं आता तो it is worth paying someone rather than आप दिन भर उसी चीज़ पे हिट एंड ट्रायल करें। आप थोड़ा सा पैसा दे दीजिए ना जब इतना सीरियस हो रहे हैं, और कितना क्या देना है वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा, स्टिक अराउंड। तो अब इस पे अपन बात कर देंगे, कुछ चैलेंजेस के बारे में बात करेंगे, लेकिन अब हम बढ़ते हैं टू अंडरस्टैंड कि मान लेते हैं हमको नहीं आती है तो हम आउटसोर्स करते हैं तो उसकी कॉस्टिंग कैसे लगेगी। अब देखिए, अगर आप किसी डेवलपर को, प्रोग्रामर को या आउटसोर्स करते हो तो ये डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार का एल्गो सिस्टम बनाना चाहते हो। दो कैटेगरी के होते हैं, एक सिंपल सिस्टम होगा। सिंपल सिस्टम कैसा होगा जिसपे आप बोलते हो कि let's take an example, moving average के ऊपर अगर स्टॉक चले गया, मान लो 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर अगर मेरा स्टॉक चले जाता है 100 स्टॉक्स में से और वो 5 मिनट उधर टिकता है, तो मेरा एल्गो सिस्टम मुझे बाय देगा, 1% का स्टॉप लॉस लगाएगा, 2% का टारगेट लगाएगा। ये एक सिंपल सिस्टम हो गया। वहीं पर कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम क्या हो जाएगा कि मूविंग एवरेज के ऊपर जब जाता है, साथ में फिबोनाची का भी ये ब्रेकआउट होता है, साथ में यहाँ पर, अ, you know, अ, कुछ मीन रिवर्जन हो जाता है, साथ में वोलैटिलिटी जब इतनी होती है, साथ में अगर अभिषेक भाई की वीडियो लाइक नहीं करी तो हमने अभी तक लाइक कर दो, साथ में जो भी हो, इस तरह के अगर बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है तो कॉस्टिंग अलग होगी। ऑन एन एवरेज मार्केट जो रेट चलता है, एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम भी आपको करीब करीब एक सिस्टम की बात कर रहा हूँ, अगर आप ठीक ठाक बंदे से भी कराते हो तो 20 से 25,000 रुपीज़ तक हो जाता है। सिंपल सिस्टम मेरे हिसाब से 7 से 10 हज़ार रुपये में हो जाता है। डिपेंड्स कि आपके नेगोशिएशन स्किल्स कैसे हैं। काफ़ी सारे ट्रेडर्स तो अपने साथ ही इन हाउस टीम रखते हैं, मंथ ऑन मंथ सैलरी देते हैं, because every time they have to change this thing. अब यहाँ पर आपको एक बता दूं, एक कंसेप्ट होता है जिसपे कि आपको डेटा बाय करना पड़ता है। जी हाँ, डेटा बाय करना पड़ता है। क्यों करना पड़ता है, क्या करना पड़ता है, वो भी अपन समझेंगे। तो the most reliable based on my experience of the last couple of years is true data. NSE uh, approved instruments का आपको इधर डेटा अगर आप थोड़ा सा माप तोल करेंगे तो मेरे हिसाब से 8-10 हज़ार में साल भर का आपको डेटा मिल जाएगा। अब आप पूछोगे कि भाई हम पैसा क्यों दें, हम डायरेक्ट, अ, अपस्टॉक, ज़ेरोधा, एंजल इधर से क्यों ना ले लें, वो भी मैं बताऊंगा, डोंट वरी। जैसे मैंने बताया सब कुछ अबाउट एल्गोज मैं बताऊंगा। और दोस्तों अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब याद से कर लीजिएगा। तो अब उसी के आगे आप लोग के दिमाग में एक सवाल होगा कि क्या algo trading सही में होली ग्रेल है क्या, कि भाई एक बार लगा डाला तो लाइफ जिंगा लाला? देखिए ऐसा कुछ नहीं है। At the end algo system क्या करता है, ये रिप्लेस कर देता है आपका जो मैनुअल लेबर होता है ना, उसको रिप्लेस कर देता है ताकि आपके इमोशंस हट जाए, ये सब हट जाए into a robotic system.
एट द एंड अगर आपके पास खुद का एक अच्छा स्ट्रैटेजी नहीं होगा, अच्छा रूल नहीं होगा, अच्छा सिस्टम नहीं होगा, तो आप दुनिया भर में कहीं पर भी चले जाओ, आप पैसा नहीं कमा पाओगे। इनफैक्ट ये जो एल्गो सिस्टम का ट्रेंड है ये विदेश से आया। विदेश में काफ़ी सारे लोग, चाहे शेयर्स हो, चाहे फॉरेक्स हो, चाहे कमोडिटीज़ हो, चाहे क्रिप्टोज हो, इन सब में इन सारी चीज़ों का वैसे भी यूज़ करते ही हैं और उसके लिए काफ़ी ज़्यादा हैवी डिपेंडेंस भी रहता है विदेश। मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पर डेटा बाइंग भी की जाती है, बट आपके दिमाग में ये सवाल होगा कि कितना समय लगेगा ये सारी चीज़ें लर्न करने के लिए। लेट्स से अगर आप एक आईटी फील्ड से भी हो तो आपको क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगा। पहली चीज़ है आपको पाइथन आना पड़ेगा। आप बोलोगे पाइथन ही क्यों, जावा क्यों नहीं? जावा से भी आप कर सकते हो, काफ़ी सारे ट्रेडर्स ने किया है, बट पाइथन के अराउंड एक बहुत बड़ी कम्युनिटी बिल्टअप है across the social media platforms, तो आपके लिए आसान हो जाएगा इन लोगों से इंटरेक्ट करने के लिए। TWITTER पे काफ़ी सारे लोग अवेलेबल हैं, Facebook पे काफ़ी अवेलेबल हैं, यूट्यूब पे भी आपको मिल जाएंगे, and that's why I recommend Python. On an average अगर आपको खुद से सीखना है तो एटलीस्ट आपको सिक्स मंथ्स का टाइम लगेगा। स्टार्टिंग में आप निफ्टी का डेटा एनएसई के वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ लोग ज़ेरोधा से करने की कोशिश करेंगे, ज़ेरोधा में आपको 2015 से तक का डेटा मिल जाएगा। 2015 के पहले का अगर डेटा चाहिए तो again I given a option True Data के साथ, एंड ट्रू डेटा ने मेरे को एक रुपया नहीं दिया ये बोलने के लिए, but I am just telling you कि आपको ये चीज़ करनी होगी। अब इसका मेरे पर्सनल अनुभव से ज़्यादा एडवांटेज क्या है, दो मेरे को एक अ, सही एडवांटेज लगे हैं। पहली चीज़ है, अ, आपने कभी कभार देखा होगा फ्रीक ट्रेड्स हो जाते हैं, या फिर आपको याद होगा कि कभी कभार ब्रोकर्स के साथ इशू हो जाता है, सुबह से शाम तक नहीं चलते हैं, या कुछ भी इशू हो जाता है, तो इन दैट केस आप अपने एल्गो सिस्टम्स में एस एल ऑर्डर तो इंस्टेंटली लगा ही सकते हो, प्लस आप कंडीशंस दे सकते हो कि आपको एस एम एस अलर्ट आ जाए जब आपके ऑर्डर्स नहीं पास ऑन हो रहे, तो उस हिसाब से आप अपनी प्लानिंग कर सकते हो। तो एल्गो सिस्टम्स काफ़ी एडवांस लेवल तक भी जा सकते हैं जहाँ पर आप बहुत सारी चीज़ें सेट कर सकते हो। और मेरे, मेरे पर्सनली तो सबसे जो मेजर एडवांटेज आता है जितना भी आपका लार्ज स्केल होता है। अब लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, मेरे को मान लेते हैं 600 लॉट बैंक निफ्टी के मानने हैं, ठीक है, तो 600 लॉट्स अगर मेरे को बैंक निफ्टी के, अ, मानने हैं तो practically it's not possible, manually करने बैठूंगा 5 मिनट में तो प्राइस कहाँ से कहाँ निकल जाएगा। बट सेम चीज़ अगर मैं एल्गो में कर दूँ, अलग-अलग लूप लगा के within, uh, 10 to even 50 seconds ये पूरे ये सारे ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देगा, स्प्लिट कर देगा, उस हिसाब से डिपेंड करता है मैंने कितने स्पीड पे रखा है, क्या सेट किया है प्रोटोकॉल्स। तो कैन यू जस्ट इमेजिन, मतलब एक मैनुअल बंदे को जहां एटलीस्ट 2.5 मिनट लगेगा वो भी ठक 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 करके करेगा, यहाँ पर इतने जल्दी हो जाता। तो that is a basic advantage. But उसी से एक दूसरा सवाल उठता है कि क्या रिटेल को डेटा बाय करना चाहिए? तो मेरा एक सिंपल सा यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि रिटेल जो बिगिनर होता है उसको अगर 2015 का भी डेटा मिल गया, 2015 से भी that is fine, तो वो ज़ेरोधा से फेच इन कर सकते हैं वो सारी चीज़ें। दूसरी चीज़ है, आ, कुछ लोगों का सवाल होता है कि क्या हम को लोकेशन पे जाके ट्रेड कर सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं को लोकेशन वाली फैसिलिटी ओनली एच एफ टीज़ के पास ही है। हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेडर्स जो करोड़ों करोड़ों हंड्रेड टू हंड्रेड करोड़ में करते हैं, जो स्क्रीनशॉट कहीं नहीं डालते हैं, चुपचाप पैसा कमाते हैं, खाते हैं पीते हैं, ना यूट्यूब पे अपना स्क्रीनशॉट दिखाते रहते हैं, तो ये लोग रहते हैं। तो मेरे हिसाब से एक रिटेल को स्टार्टिंग में तो डेटा बाय करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट एक्सेल पे डाउनलोड कर करके ये सारी चीज़ें कर सकते हो। बट आपका सवाल होगा फिर भाई तुम क्यों लेते थे ट्रू डेटा का डेटा क्यों लेते हो, तो उसका एक सिंपल सा आंसर है because reliability. जब आपका स्केल बढ़ता है, जब आपके फंड्स ज़्यादा बड़े होते हैं, when you play into a few C Rs, तो ज़रूरी हो जाता है दैट आपको जितना एक्यूरेट डेटा हो वो मिल जाए। तो कैन यू जस्ट थिंक कि जो मतलब जनरल बता रहा हूँ, किसी का भी कोई अगर करोड़ों के फंड से कर रहा होगा तो that person won't mind spending ten thousand rupees, fifteen thousand और even twenty thousand a year just for the data, ताकि उसको एक्यूरेट डेटा मिले, एक्यूरेट बैक टेस्टिंग मिले, एक्यूरेट ये चीज़ें मिले। बट इसी के साथ साथ ना एल्गो सिस्टम ऐसा नहीं होता कि उसमें कोई चैलेंजेस नहीं हो, चैलेंजेस भी बहुत सारे होते हैं। By the way guys, like नहीं किया तो लाइक कर दो, जितने ज़्यादा लाइक उतने ज़्यादा वीडियोस। तो चैलेंजेस क्या होते हैं कि देखो, सबसे पहली चीज़ है, आपने अगर देखा होगा कि बहुत बार कभी कभार क्या होता है, लेट्स टेक एन एग्जांपल, अभी जैसे रशिया और यूक्रेन का वॉर हो रहा था, अचानक से गैप अप गैप डाउन होते हैं और हज़ार हज़ार पॉइंट का अगर डिफरेंस हो जाता है तो उस चक्कर में क्या होता है कि एकदम जो deep out of the money जहाँ पर कोई लिक्विडिटी नहीं होती है, आ, उसमें अचानक से बहुत लिक्विडिटी आ जाती है। और अगर रिवर्स साइड में चले गया, एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मान लो एग्जाम्पल ले रहे हैं थर्टी सिक्स थाउजेंड पे बैंक निफ्टी है और आपने आ, ले लिया कॉल, मान लेते हैं थर्टी सेवन थाउजेंड का हेजिंग के ले लिया, ठीक है। अब अचानक से अगले दिन बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता है हज़ार पॉइंट का, तो अचानक से क्या होगा थर्टी सेवन थाउजेंड के कॉल पे हर कोई गायब हो जाएगा। तो लिक्विडिटी का जब क्रंच हो जाएगा तो आपका एल्गो सही बंदे ढूंढ के एग्जीक्यूट ही नहीं कर पाएगा। उस चक्कर में आपको मैनुअली इंटरफेयर करना ही पड़ेगा, अदरवाइज बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। और काफ़ी सारे लोगों को एल्गो सिस्टम में भी लॉस हुए थे ड्यूरिंग कोविड का टाइम, उसके अलावा भी हुए थे। तो one has to be very careful. And by the way, अगर आपको algo trading पे और वीडियोस चाहिए तो कमेंट्स में एल्गो लिख दीजिएगा, जितने ज़्यादा एल्गो दिखेंगे उतने जल्दी इन पे और भी वीडियोस आएंगे। उसके अलावा आपको ये चीज़ समझनी है कि आपके एल्गो को फ्रॉम टाइम टू टाइम आपको इतना एफिशिएंट बनाना है कि ये आपको कंप्लीटली कॉपी करे, इतना रोबस्ट बन जाए that even in the worst case scenario ये आपको कॉपी करके एग्जीक्यूट कर सके trade. That is something which you have to keep in mind. अब एक और सवाल होता है कि एक नया बंदा आता है, वो एल्गो में डालता है, तो क्या पहले से ही दो लाख के कैपिटल, चार लाख के कैपिटल से चालू करें? नहीं, आप फाइव थाउजेंड से करो, फोर थाउजेंड से करो। अब आप बोलोगे यार फोर थाउजेंड में कौन सा ऑप्शन आता है, फ्यूचर आता है। तो मैंने बोला फ्यूचर और ऑप्शन में ही क्यों शुरू करना है, आप इंट्राडे चालू करो, पाँच एक्स का लेवरेज मिल जाता है आपको। You start with something like P N B से कर लो या फिर आई टी सी, चलो आई टी सी से मत करो, गलत बैक टेस्ट रिजल्ट मिल जाएंगे। मतलब इस प्रकार के अगर आप स्टॉक्स के साथ करते हो तो मेरे हिसाब से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
नेक्स्ट, क्या हर रिटेल को एल्गो ले लेना चाहिए? तो मैं आपको बता दूं, जैसे डेटा का कॉस्ट हो गया, फिर उसके बाद आपके एल्गो मेंटेनेंस का कॉस्ट हो गया, एपीआई के लिए भी आपको पैसा देना पड़ता है। फॉर एग्जांपल जब आप ज़ेरोधा या अपस्टॉक्स का एपीआई लोगे तो दो तीन हज़ार रुपये उसमें भी जाते हैं पर मंथ। तो अगर आप ये देखते हो तो कोई बंदा अगर दो लाख रुपए लेके आएगा तो उसका करीब करीब फाइव टू टेन परसेंट तो इसी चीज़ में चले जाएगा। तो मेरे हिसाब से that is not a viable solution, plus draw down अलग से, प्रैक्टिस अलग से, ये सारी चीज़ें। तो मेरे हिसाब से जब तक आपका कैपिटल एटलीस्ट टेन लाख के ऊपर नहीं जाता है, ध्यान से सुनिए, दस लाख के ऊपर नहीं जाता है, तब तक आपको इतना एल्गो एल्गो करने की ज़रूरत नहीं है। ये एल्गो एल्गो क्या है, ये एल्गो एल्गो इतना आपको, ये तो गाने जैसा हो गया, बट एनीवेज आपको इतने करने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, अगर आपका टेन लाख के ऊपर कैपिटल चले जाता है तो मेरे हिसाब से it becomes really very important कि आप इन सारी चीज़ों के लिए अप्रोच करें ताकि आपका स्केल मेंटेन रहे। फाइनली जब आपका स्केल बढ़ने लगेगा तब आप ट्रू डेटा लीजिए ताकि आपको रिलायबल डेटा मिले। एंड uh, तब तक जब तक नहीं मिल रहा है तब तक आपको दो हज़ार पंद्रह सोलह का डेटा तो सारे ब्रोकर से मिल ही जाता है। तो गाइज आशा करता हूँ आज के वीडियो से आपको कुछ इंटरेस्टिंग सीखने मिला होगा, नया सीखने मिला है तो लाइक करने में कंजूसी ना करें। Till then keep learning, keep growing, keep investing. And हाँ, अगर आपको चाहिए एल्गोस पे और वीडियोस एंड थोड़ा सा डेमोन्स्ट्रेशन भी चाहिए तो कमेंट में एल्गो लिख देना, जितने ज़्यादा एल्गोज आएंगे उतने जल्दी ये वीडियोस आ जाएंगे। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.